हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत करता हूं मैं आपके अपने चैनल the study scan में। एनसीईआरटी के काफी सारे सॉल्यूशन करने के बाद में आज हम लेके आए हैं आरडी शर्मा से कुछ सेलेक्टेड क्वेश्चंस जो आपके फर्स्ट टर्म एग्जाम में यानी नाइन्थ और टेंथ में फर्स्ट टर्म एग्जाम में आने के पूरे पूरे चांसेस रखते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चंस एक तो छोटे होंगे जो जैसा कि आपका एमसीक्यूज है उसके पर्पज से, और दूसरे ये ट्रिकी क्वेश्चन होते हैं, यानी इन क्वेश्चन से बच्चे का जो आईक्यू लेवल है वो इजीली फाइंड किया जा सकता है। तो देखिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन। जैसे कि मान लीजिए एक क्वेश्चन दे रखा है कि 27 की power x equals to nine upon three की पावर x, ये दे रखा है, और हमसे कहा जाए कि बताइए x की वैल्यू क्या होगी, यानी x की पावर क्या होगी। और चलिए ऑप्शन भी लिख लेते हैं कि वन होगा, या b हाफ होगी, या फिर c दो होगी, या फिर d लिख लेते हैं कितना तीन। ये इनमें से कौन सी वैल्यू या कौन सी पावर इसके लिए होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। अब देखिए मैं इसकी बात करूं तो इसे हम जनरल और डायरेक्ट मेथड से दोनों तरीके से कर सकते हैं। चलिए पहले मैं इसे जनरल मेथड से आपको सॉल्व करके दिखाता हूं। क्या अब जैसे कि ये 27 की power x equals to nine upon three की पावर x दे रखा है। अब अगर मैं x को एक साइड करूं तो ये यहां पे डिवीजन फॉर्म में दे रखा है, जिसको हम इधर भेजेंगे लेफ्ट हैंड साइड तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, यानी ये बन गया कुछ आपका 27x इंटू थ्री की पावर x कुछ इस तरीके से, इक्वल्स टू में बना हमारा 9 ऐसे। अब देखिए 27 को हमने लिख लिया क्या, 3 का क्यूब, और x तो है ही है तो ये 3x बन गया, इंटू थ्री की पावर x इक्वल्स टू इस 9 को भी हमने लिख लिया क्या, 3 का स्क्वायर, यानी कि हमने इसको इसकी जो पावर्स हैं उनकी फॉर्म में लिख लिया इस तरीके से। अब नेक्स्ट स्टेप में जैसे कि हम जानते हैं कि अगर हमारे बेस सेम होते हैं तो पावर्स आपस में क्या हो जाती हैं, ऐड हो जाती हैं। तो इसका मतलब ये हो गया हमारा 3x plus x equals to three का स्क्वायर, यानी बेस को एक बार लिख लिया और जो पावर है वो आपकी आपस में इस तरीके से ऐड हो जाएंगी। देखिए जब बेस सेम होता है और कैसा होता है, पावर्स आपकी आ, इस तरीके से होती हैं, तो सिर्फ पावर को सॉल्व करना है, बेस तो आपका एक बार कॉमन करके लिख लिया जाएगा। अगर यही चीज डिवीजन में होती, मल्टीप्लाई की जगह डिवीजन में होती, तो इसको हम क्या करते, पावर्स को आपस में माइनस कर देते, यानी थ्री एक्स माइनस एक्स बन गया होता। अब चलिए इसको सॉल्व किया तो ये हो गया थ्री की power four x equals to three का स्क्वायर। अब देखिए थ्री को यहां से हटा देते हैं तो बेस यानी पावर हमारी हो गई कितनी, टू, एक्स की वैल्यू आ गई टू अपॉन फोर, कैंसिल हुआ तो वन बाय टू, यानी ऑप्शन हमारा बी सही हो गया। आइए बढ़ते हैं इसके बाद सेकंड क्वेश्चन की तरफ। आइए शुरू करते हैं इसके बाद हमारा सेकंड क्वेश्चन। तो देखिए सेकंड क्वेश्चन दे रखा है टू की power five x divided by two की पावर x इक्वल्स टू आ, ये दे रखा है, देखिए रूट में दे रखा है आपका टू की पावर ट्वेंटी और वैल्यू लगी हुई है फाइव। इसकी बात को समझिएगा क्या, अब यहां डिवीजन में है, यानी कि मैं लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करूं तो ये पेयर हमारा डिवीजन में है और डिवीजन में पावर्स माइनस हो जाती हैं, तो इसका मतलब ये हो गया फाइव एक्स माइनस का एक्स इस तरीके से इक्वल्स टू। अब देखिए सेकंड टाइप देखिएगा, सेकंड टाइप में ये जो लिखा हुआ है टू की पावर ट्वेंटी, इसका मतलब और ऊपर जो बाहर लिखा हुआ है फाइव, इसका मतलब ये होता है कि आप जब टू को ट्वेंटी टाइम्स लिखेंगे, यानी इस तरीके से ट्वेंटी टाइम्स लिखेंगे, तो उसमें पांच पांच के जोड़े बनाने हैं। क्योंकि मैं आपको एक बात बताऊं, जब हम इस तरीके से स्क्वायर लिखते हैं, जैसे फोर लिखा तो यहां पे स्क्वायर टू लिखा जाता है, जिसका मतलब होता है आपको दो दो के जोड़े बनाने हैं। जब क्यूब रूट होता है, जैसे कि यहाँ पे आ, लिखा हमने कितना सिक्सटीन और यहाँ पे क्या लगा दिया थ्री, तो इसका मतलब क्या होता है कि तीन तीन के जोड़े बनेंगे। या एक काम करते हैं, इस सिक्सटीन की जगह पे हम एट लिख लेते हैं, इस तरीके से एट लिखा तो देखिए एट का मतलब है कि ये आपका कैसा बन गया टू टू टू, इसके एक जोड़े में से सिर्फ एक बाहर आता है। अब वही वो चाहता है कि आप पांच पांच के, यानी पांच पांच बार दो आए उसके जोड़े बनाइए और उनमें से एक बार दो को बाहर निकालिए। तो अगर मैं इसकी बात करूं तो आप समझिए कि अगर आपके पास दो जो है यानी टू जो है वो ट्वेंटी टाइम्स लिखा हुआ है तो पांच पांच के पेयर कितने बनेंगे चार, यानी कि यहां से जो निकल के आएगा वो आपका निकल के आएगा टू की पावर फोर इस तरीके से। अब ये हमारा सॉल्व हुआ फाइव एक्स माइनस एक्स, यानी टू की पावर फोर हो गया four x equals to two की पावर फोर। अब टू से टू ये कैंसिल हो गया, फोर एक्स इक्वल्स टू फोर आया, एक्स की वैल्यू निकाली तो फोर अपॉन फोर कैंसिल होके बना वन, यानी ऑप्शन हमारा ए सही होता है। आइए बढ़ते हैं थर्ड पार्ट की तरफ। तो देखिए टू की पावर थ्री की पावर फोर इक्वल्स टू टू की पावर टू की पावर एक्स, इस तरीके से दे रखा है। अब जैसे कि मैं पहले भी बता चुका हूं, अपनी फर्स्ट वीडियो में दे चुका हूं कि जब भी कभी क्या होता है कि पावर के ऊपर पावर लिखी होती है ब्रैकेट में, तो उनका रिलेशन हमेशा आपस में किसका होता है, इनटू का, यानी मल्टीप्लाई का। तो ये नंबर हमारा हुआ टू की पावर, अब थ्री फोर जा ट्वेल्व इस तरीके से ये हुआ आपका टू की पावर। अब टू की एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे टू एक्स ऐसे बन गया, इस टू से इस टू को हटा दिया तो यहां पे रह गया ट्वेल्व, यहां टू एक्स, यानी कि ये हो गया आपका two x equals to twelve. Two से इस ट्वेल्व को कैंसिल किया सिक्स टाइम पे एक्स की वैल्यू निकल आई कितनी छह, यानी कि अगर पावर सिक्स रहेगी तो दोनों वैल्यूज बराबर निकल के आएंगे, तो ऑप्शन सी हमारा सही होता है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए आइए देखते हैं आज का हमारा फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन दे रखा है क्या, थ्री अपॉन फाइव की power x, five upon three की power two x equals to one twenty five upon twenty seven. इसको सॉल्व करें तो उससे पहले हमें एक चीज दिख रही है क्या कि ये जो थ्री अपॉन फाइव और फाइव अपॉन थ्री है ये आपका सेम नहीं दे रखा है, यानी इसमें आपका बेस यानी आधार एक जैसा नहीं है। जब आधार समान नहीं होगा तो ये क्वेश्चन आपका इस तरीके से सॉल्व नहीं होगा। या फिर आप ये समझ लीजिए कि पहले आपको आधार यानी कि जो बेस दे रखा है आपको उसे क्या करना पड़ेगा, सेम बनाना पड़ेगा। तो देखिए इस क्वेश्चन में अब हम क्या करेंगे, ये जो थ्री अपॉन फाइव और फाइव अपॉन थ्री अलग अलग लिखे हुए हैं उनको राइट हैंड साइड के अकॉर्डिंग चेंज करेंगे। अभी यहां पे ये 125 दे रखा है, अब 125 आपका 3 से नहीं बना होगा, वो बनेगा किससे, 5 से। यानी कि वो ये चाहता है कि आपका अंश, अंश यानी कि न्यूमरेटर कहां पे आए, 5 की फॉर्म में रहे। तो इसको जब हमने पलटा ये हो गया हमारा फाइव अपॉन थ्री, और ये जो पावर x रही थी पॉजिटिव x, अब वो हो जाएगी हमारी कैसी, निगेटिव x। यानी कि जब पावर पॉजिटिव से निगेटिव होती है आप उसका रेसिप्रोकल कर सकते हैं, जब पॉजिटिव निगेटिव से पॉजिटिव होती है तब आप उसका रेसिप्रोकल बना सकते हैं। या अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो अगली फॉर्म आपकी five upon three two x दे रखी है, ऐसे ही 125 को लिखा तो 125 हमारा बनता है किसका, फाइव अपॉन थ्री, और इसका बन गया क्यूब, क्योंकि five into five into five आपका 125 बनाएगा और three into three into three आपका 27 बनाएगा। दोनों की कॉमन पावर को हमने यहाँ पे ऐसे लिख लिया, क्योंकि ये नंबर आपका 5 का क्यूब अपॉन 3 का क्यूब बन रहा है, तो क्यों ना इसकी पावर को कॉमन ही करके लिख लिया जाए, ऐसे करके लिख लिया। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो देखिए मल्टीप्लाई में पावर्स आपस में ऐड होती हैं, यानी कि ये हो गया आपका फाइव अपॉन थ्री माइनस का x प्लस का two x equals to five upon three की पावर थ्री। इस तरीके से ये बेस हमारा कैंसिल हो गया, यहाँ टू एक्स में से x चला गया तो x बचा इक्वल्स टू थ्री, यानी सीधा सीधा आंसर बन गया हमारे पास क्या वैल्यू, यानी ये पावर निकल के आई आपकी कितनी, थ्री। तो समझा आपने ये फोर्थ पार्ट। आइए बढ़ते हैं इसके बाद नेक्स्ट फिफ्थ पार्ट की तरफ, और उससे पहले मैं एक चीज आपसे जरूर कहना चाहूंगा कि जो भी बच्चे नए आए हैं चैनल को विजिट कर रहे हैं फर्स्ट टाइम, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ये क्वेश्चंस हम आपके बोर्ड एग्जाम की तैयारी कराने के लिए और बोर्ड एग्जाम के जो अपकमिंग क्वेश्चंस हैं उन पे बेस लेकर आए हैं। इसी टाइप के क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आएंगे, डेफिनेटली आएंगे। चलिए शुरू करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसके बाद शुरू करते हैं आज का हमारा फिफ्थ पार्ट। देखिए 5 की power x minus two into three की power two x minus three equals to one thirty five दे रखा है। अब देखिए इसको हमने लिखा तो ये देखा हमने क्या कि भाई यहाँ पे तो दोनों साइड में हमारे जो आधार यानी बेस है वो सेम नहीं है।
और राइट हैंड साइड की बात करें तो 135 के हम क्या करते हैं, फैक्टर कर लेते हैं। जब हमने इसके फैक्टर किए तो ये बना कुछ इस तरीके से 5 into three into three into three, यानी 5 थ्री जा 15, 15 थ्री जा 45 और 45 थ्री जा होता है आपका 135, यानी 5 और 3 के टर्म में टूट गया। देखिए एक चीज समझ लीजिए इन क्वेश्चंस के लिए, आपके लेफ्ट और राइट हैंड साइड के जो नंबर्स होंगे वो हमेशा दोनों नंबर्स यानी उनका बेस हमेशा इक्वल ही दे रखा होगा। ये जरूरी है क्योंकि फॉर्म बनाने के लिए ये सेम रहते हैं, यानी कि अगर आप 135 या यहाँ पे कोई भी दूसरा नंबर होता तो उसके जो फैक्टर्स निकल के आएंगे वो 5 और 3 ही निकल के आएंगे, क्योंकि इधर भी 5 और 3 ही दे रखे हैं। अगर यहाँ पे 7 8 9 10 कुछ और दे रखा होता तो ये नंबर भी हमारा 9 10 या 7 8 उन्हीं नंबरों में टूटता। तो इसमें ये घबराने की जरूरत नहीं है कि मुझसे फैक्टर नहीं हो रहे, आप उनको प्राइम factorisation कीजिए, इजीली आपके पास क्या आएंगे, फैक्टर्स निकल कर आएंगे। चलिए अब इसको हमने ऐसे ही लिखा 5x minus two into three two x minus three, ये हो गया हमारा आगे की फॉर्म में 5x minus two into three two x minus three equals to 5 की पावर 1 इंटू 3 का क्यूब, ऐसे करके लिख लिया। अब एक चीज समझिएगा क्या कि ये जो 5 वाला है ये बॉन्ड बनाएगा किसके संग, इस 5 वाली टर्म के संग, क्योंकि इनका इनका रिलेशन आपस में एक जैसा है। वही इसके लिए बात की जाए कि ये यहां पे ऐसा, क्योंकि भाई लेफ्ट और राइट हैंड साइड में जो नंबर्स होंगे अगर वो सेम टाइम आएंगे तभी तो लेफ्ट और राइट साइड इक्वल होगी। अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि इधर 5 10 बार आए, इधर 5 एक बार आए और दोनों की वैल्यूज इक्वल हो जाए, ये नहीं होगा। यानी वो नंबर्स जो जितनी बार आएंगे सेम टाइम ही आएंगे। तो अब यहां से हमने 5 के लिए किया तो 5x minus two equals to 5 की पावर 1, ये हो गया। इसको 5 को कैंसिल किया, x minus two equals to 1, x की वैल्यू हो गई 1 प्लस का 2, x की वैल्यू निकल आई 3। चलिए एक काम करते हैं, इसे 3 से भी सॉल्व करके देख लेते हैं कि आंसर सही आता भी है या नहीं। तो देखिए 3 two x minus three equals to three का क्यूब, क्योंकि ये गया इसके साथ। अब बेस हमारे कैंसिल हुए तो ये बना two x minus three equals to three, इस तरीके से। अब जिस 3 को हमने इधर भेजा तो ये हो गया two x equals to three plus three, x equals to six by two, cancel किया तो 3। आप देख सकते हैं कि दोनों ही जगह x की वैल्यू कैसी निकल के आई है, सेम निकल कर आई है। यानी कि आपको बार-बार दोनों सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, आप किसी भी एक फैक्टर को उठाएं, उसको सॉल्व करें, आपका ऑप्शन मिल जाएगा, यानी आपका आंसर मिल जाएगा। आइए बढ़ते हैं इसी के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सिक्स पार्ट।
टू की पावर x माइनस फाइव, फाइव की power x minus four equals to five, ये हमें दे रखा है। अब हमसे कहा गया है कि x की वैल्यू निकालिए। अब एक चीज समझिएगा, जैसा कि मैंने अभी कहा था कि जब हमारे लेफ्ट और राइट हैंड साइड के जो फैक्टर्स होंगे वो सेम होंगे और सेम नंबर ऑफ टाइम्स होंगे, यानी एक समान बार आएंगे। अब यहां पे पांच तो दे रखा है भाई, लेकिन दो तो दे ही नहीं रखा। तो जब दो नहीं दे रखा तो या तो आप ये समझ लीजिए कि आप फाइव को ही कंपेयर करके आंसर निकाल लीजिए, लेकिन अगर आपको लगता है कि फाइव से नहीं करना या नहीं हो सकता तो एक चीज जान लीजिए कि जो चीज नहीं होगी वो यहां पे जीरो बार होगी, यानी कि जो चीज नहीं होगी वो जीरो बार होगी, क्योंकि इस टू की पावर जीरो का मतलब कितना है, वन, और वन को अगर फाइव से इंटू कर भी देंगे तो उसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अब हमारे पास दोनों चीज आ चुकी हैं, और अगर नहीं आती तो इनको सॉल्व करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं क्या कि टू एक्स की पावर फाइव इक्वल्स टू हो गया टू की पावर जीरो। यहां से हमने सॉल्व किया तो टू आपका कैंसिल हो गया, x minus five equals to zero, यानी x की वैल्यू आ गई आपकी फाइव। चलिए फाइव से सॉल्व करते हैं, तो five x minus four equals to five, ये हुआ, फाइव से फाइव कट गया, जहां कुछ नहीं होता वहां वन होता है, तो x minus four equals to one, यानी x की वैल्यू भी कितनी आ गई फाइव, यानी ऑप्शन सी हमारा सही होता है इस तरीके से। चलिए बढ़ते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन की तरफ। तो चलिए देखते हैं आज का हमारा सेवेंथ पार्ट, टू की power x minus seven, five की power x minus four equals to twelve fifty, यानी एक हजार दो सौ पचास। आइए चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए क्या, इसको हमने ऐसे ही लिखा, ये into five x minus four equals to, अब ये जो ट्वेल्व फिफ्टी है अगर मैं इसके फैक्टर करूं, यानी कि इसको फैक्टराइज करूं, तो ये होगा हमारा टू इंटू, क्योंकि इसका आधा कर दिया तो बचा हमारा छह सौ पच्चीस, और छह सौ पच्चीस का मतलब है फाइव की पावर आपका फोर। तो चलिए देखिए क्या बना कि two x minus seven into five x minus four equals to two की पावर वन इंटू फाइव की पावर फोर, क्योंकि five into five twenty five, twenty five five ज़ा वन ट्वेंटी फाइव, और वन ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा सिक्स ट्वेंटी फाइव आपका बन गया। अब यहां से x के लिए कंपेयर करिए तो पहले टू का जोड़ा उठाते हैं, x minus seven equals to two की वैल्यू वन, ये हो गया हमारा क्या, टू कैंसिल हो गया, तो x minus seven equals to one, x की वैल्यू निकल आई एट। अब देखिए एक को मैंने सॉल्व कर दिया, दूसरा पार्ट फाइव के लिए यहां पर आप सॉल्व करेंगे और सॉल्व करके ये बताएंगे कि जो हमने किया है वो सही है या नहीं। तो ये आज का आपका होमवर्क हुआ। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए चलते हैं, लेके आएंगे एक नया टॉपिक नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय।